हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल PYP और PEB में। दोस्तों मैं KAMLESH SAHU और मैं आज आपको पुनः जेल प्रहरी या जेल पुलिस की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेकर आया हूं। दोस्तों आज हम यहां जनरल हिंदी तथा जनरल नॉलेज से संबंधित कुल 40 क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर 2018 के पेपर में पूछे गए थे। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ हमारे वीडियो की लिंक को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों आपको बता दें कि इसके पहले मैंने इसके दो पार्ट्स की वीडियो को बना रखा है, अगर आपने उन दो पार्ट्स को नहीं देखा है तो आप उन पार्ट्स को भी देख सकते हैं। आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज हम जनरल हिंदी से इस वीडियो को स्टार्ट करेंगे और पहले हम जनरल हिंदी के कुल 20 क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे, उसके बाद हम जनरल नॉलेज के 20 क्वेश्चनों पर डिस्कशन करेंगे। जनरल नॉलेज जनरल हिंदी का हमारा पहला क्वेश्चन है, दूध के सही पर्यायवाची आपको बताना है। तो दोस्तों पर्यायवाची से संबंधित हर एक एग्जाम में या हर जेल प्रहरी के क्वेश्चन पेपर में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। इस प्रकार आपको पर्यायवाची से संबंधित क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर लेना है। हमें आपको बताना है कि दूध के सही पर्यायवाची कौन है। तो दोस्तों आपको याद रखना है दूध के सही पर्यायवाची दुग्ध, क्षीर तथा गौरस हैं। दोस्तों आपको आवश्यक जानकारी के लिए बता दें, साथ ही साथ में दूध को हम दुग्ध बोलते हैं, क्षीर बोलते हैं, गौरस बोलते हैं। इस प्रकार हमारा राइट आंसर थर्ड होगा, लेकिन गौरस तथा पीयूष भी हम दूध के पर्यायवाची में इंक्लूड करते हैं। बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर और, हमारा दूसरा क्वेश्चन जो कि रस से संबंधित है और रस से भी हर एग्जाम में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। हमारा इसमें पूछा गया, आपको बताना है कि मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई। तो इसमें दोस्तों आपको पढ़ने से ही समझ में आ रहा है कि ईश्वर विषयक रति का वर्णन किया जा रहा है और जहां ईश्वर विषयक रति हो वह भक्ति रस का स्थायी भाव होता है। तो इस प्रकार आपको याद रखना है कि इसमें भक्ति रस का एग्जाम्पल है। दोस्तों आपको आवश्यक जानकारी के लिए बता दें कि हमारा सेकंड ऑप्शन अद्भुत रस है। तो आपको याद रखना है कि जहां पर किसी अलौकिक क्रियाकलाप, आश्चर्यजनक वस्तुओं को देखने से विस्मय का भाव उत्पन्न होता है तो वहां अद्भुत रस होता है। इस प्रकार अद्भुत रस का स्थायी भाव विस्मय या आश्चर्य होता है। फॉर एग्जाम्पल से हम समझ भी सकते हैं, जैसे विन बिन पग चलें सुने विन काना और कर विनु करम विधि नाना। तो इस प्रकार इसमें अद्भुत रस का एग्जाम्पल है। हमारा थर्ड ऑप्शन है वात्सल्य रस। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जहाँ संतान के प्रति स्नेह का भाव उत्पन्न हो वहाँ वात्सल्य रस होता है। इसका स्थायी भाव स्नेह है। फॉर एग्जाम्पल आपको पता ही होगा श्री कृष्ण और यशोदा जी जब अपनी श्री कृष्ण के बारे में बहुत सी हमने बहुत सी हमने कविताएं पढ़ी हैं। तो फॉर एग्जाम्पल आपको पता ही होगा कि यशोदा हरि पालन झुलावे मल्लावे दुल्लावे, तो यह एक प्रकार का वात्सल्य रस है जिसमें माता यशोदा श्री कृष्ण जी के स्नेह का वर्णन कर रही हैं। हमारा थर्ड फोर्थ ऑप्शन है शांत रस। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जहाँ पर भक्ति, नीति, ज्ञान वैराग्य, धर्म दर्शन, तत्वज्ञान अथवा सांसारिक नश्वरता संबंधी प्रसंगों का वर्णन होता है तो वहाँ शांत रस होता है। इस प्रकार आपको याद रखना है कि शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद या सम है। कभी कभी एग्जाम में कंफ्यूजन करने के लिए पूछ लिया जाता है कि आपको बताना है कि शांत रस का स्थायी भाव क्या है। तो दोस्तों कभी कभी ऑप्शन में निर्वेद दे दिया जाता है और जब कभी निर्वेद ना दिया हो तो ऑप्शन में सम दिया जाता है। तो इस प्रकार आपको याद रखना है कि शांत रस के स्थायी भाव निर्वेद और सम है। इसके एग्जाम्पल की बात करें तो आपको याद रखना है कि इसमें सांसारिक नश्वरता संबंधी एग्जाम्पल जैसे माटी कही कुमार से तू क्या रोने मोई, तो इसमें भी यह एक शांत रस का एग्जाम्पल है। और आपने और सुने होंगे एग्जाम्पल माली आवत देख कर कलियन करी पुकार, तो ये भी शांत रस का एग्जाम्पल है। और आपने एक और एग्जाम्पल सुना होगा कि माला माला फेरती जुगल युगल गया गया नमन का फेर, तो ये भी एक प्रकार का शांत रस का एग्जाम्पल है, क्योंकि इसमें भक्ति, नीति, ज्ञान, वैराग्य, धर्म, दर्शन, तत्वज्ञान अथवा सांसारिक नश्वरता संबंधी प्रसंगों का वर्णन होता है। चूंकि इस क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर भक्ति रस है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है, आपका अगला क्वेश्चन मुहावरे से संबंधित है। आपको बताना है कि अंधेर मचना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि अंधेर मचना अर्थात कुव्यवस्था होना इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि अपना प्रत्यय से संबंधित है, आपको बताना है कि आप से बना प्रत्यय निम्नलिखित में से कौन सा है। तो दोस्तों प्रत्यय किसी शब्द के पीछे लगते हैं, तो आपको याद रखना है कि इसका सही राइट आंसर मिलाप है, मिल प्लस आप। तो इस प्रकार हम बोल सकते हैं कि आप मिलाप प्रत्यय से बना हुआ शब्द है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि शुद्ध रूप से पूछा गया है, आपको बताना है कि गुणीगण का सही शुद्ध रूप क्या है। तो दोस्तों आपको याद रखना है जो हमारा थर्ड ऑप्शन गुनी प्लस गण है, तो इसका राइट आंसर गुनी प्लस गण गुणीगण का शुद्ध रूप है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो कि हमारा समास विग्रह से संबंधित है। आपको बताना है कि देश निर्वासित का सामासिक विग्रह कौन सा है। तो दोस्तों आपको याद रखना है देश निर्वासित अर्थात देश से निर्वासित हमारा फर्स्ट ऑप्शन हो सकता है, लेकिन यहाँ पर शुद्ध रूप में निर्वासित की स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन हमारा गलत हो गया। चूंकि सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है देश से निर्वासित, अर्थात देश निर्वासित का सही समास विग्रह देश से निर्वासित होगा। दोस्तों आपको आवश्यक जानकारी के लिए बता दें कि इसमें किस प्रकार का तत्पुरुष समास है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि तत्पुरुष समास के जो भेद रहते हैं, तो पहले तो हम बता दें कि आखिर तत्पुरुष समास क्या कहलाता है। तो जिस समास में उत्तर पद प्रधान होता है उसे हम तत्पुरुष समास कहते हैं। इसमें विग्रह करते समय दोनों पक्षों के बीच कारक चिन्ह आ जाते हैं। चूंकि यहाँ पर हम देश निर्वासित की बात कर रहे हैं और देश निर्वासित दो देश निर्वासित का समास विग्रह करते समय इसके बीच कारक चिन्ह से आ रहा है, अतः देश से निर्वासित, चूंकि यहाँ से आ रहा है, इस प्रकार आपको याद रखना है कि यहाँ पर अपरदान अपादान तत्पुरुष है, जिसमें क्योंकि इसके बीच में कारक चिन्ह से आ रहा है।
जो यदि से अलग होने के अर्थ में आए तो वहाँ पर अपादान तत्पुरुष होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बता दूं, नेत्रहीन अर्थात नेत्र से हीन, बलहीन अर्थात बल से हीन, धनहीन अर्थात धन धन से हीन, गुणहीन अर्थात गुण से हीन। तो ये सब अपादान तत्पुरुष के एग्जाम्पल हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा सातवां क्वेश्चन जो कि पर्यायवाची से संबंधित है, आपको बताना है देवता का पर्यायवाची कौन है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि देवता का सही पर्यायवाची सुर, अजार और देव है। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन जो पुनः समास विग्रह से संबंधित है, आपको बताना है कि राह खर्च का सही समास विग्रह क्या है। तो राह का खर्चा, राह के लिए खर्चा, या राह के लिए खर्च, या राह रहने के लिए खर्च। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है राह के लिए खर्च। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन राह के लिए खर्च होगा। दोस्तों आपको आवश्यक जानकारी के लिए बता दें कि इसमें भी तत्पुरुष समास है और तत्पुरुष समास में भी संप्रदान तत्पुरुष समास है, क्योंकि संप्रदान तत्पुरुष की विशेषता होती है कि इसके बीच कारक चिन्ह के लिए या को का प्रयोग किया जाता है। क्योंकि हमारा यहाँ क्वेश्चन राह खर्च है और आप देख रहे हैं कि राह के लिए खर्च में के लिए हम यूज कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल पूजा घर अर्थात पूजा के लिए घर, और भी बोल सकते हैं विद्यालय अर्थात विद्या के लिए आलय। आपने और एग्जाम्पल से प्रैक्टिस कर सकते हैं। सत्याग्रह अर्थात सत्य के लिए आग्रह, प्रयोगशाला अर्थात प्रयोग के लिए शाला। तो ये सब संप्रदान तत्पुरुष के एग्जाम्पल हैं, क्योंकि इनके इनके सामासिक विग्रह के समय हम इनके बीच के लिए या को का कारक चिन्ह का प्रयोग कर रहे हैं। इस प्रकार आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर हमारा थर्ड ऑप्शन होगा। साथ ही साथ इसमें अगर आपसे किस तत्पुरुष समास की बात पूछ ली जाए तो आपको याद रखना है कि संप्रदान तत्पुरुष इसमें समास का नाम है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, जो पुनः शुद्ध रूप से संबंधित है, आपको बताना है कि सांप का शुद्धतम रूप क्या है। तो दोस्तों हमारा सेकंड ऑप्शन सांप का सही शुद्ध रूप है, तो इस प्रकार इसका राइट आंसर सेकंड होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि एक शब्द से संबंधित है, जिसे सरलता से पढ़ा जा सके उसके लिए आपको एक शब्द में बताना है। जिसके लिए सरलता से पढ़ा जा सके उसके लिए हम सुपाठ्य बोलेंगे। तो इस प्रकार फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। तो आपको याद रखना है कि सुपाठ्य का एक शब्द में सही उत्तर जिससे जिसे सरलता से पढ़ा जा सके होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है पुनः एक शब्द से संबंधित है, आपको बताना है सबको एक समान देखने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा। तो सबको एक समान ए, एक समान देखने वाले के लिए हम सबको एक सा देखने वाले के लिए हम समदर्शी बोलेंगे। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर सम मतलब एक समान, दर्शी मतलब देखने वाला, तो सबको एक सा देखने वाले के लिए एक शब्द समदर्शी होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो कि उपसर्ग से संबंधित है। आपको याद रखना है कि उपसर्ग किसी शब्द के आगे लगते हैं, तो आपको बताना है प्रति, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन हो नहीं सकता, सेकंड ऑप्शन प्राति है, थर्ड ऑप्शन प्रीति है और फोर्थ ऑप्शन प्रतिपक्ष है। तो इसका राइट आंसर हमारा फोर्थ ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि संधि विच्छेद से संबंधित है, आपको बताना है कि संलग्न का सही संधि विच्छेद क्या है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि सम प्लस लग्न, फोर्थ ऑप्शन इसका राइट आंसर है। इस प्रकार संलग्न का संधि विच्छेद हमारा फोर्थ ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि विलोम शब्द से संबंधित है, आपको बताना है कि ऐच्छिक का सही विलोम क्या होगा। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि ऐच्छिक का सही विलोम अनैच्छिक होगा। इस प्रकार इसका राइट आंसर थर्ड ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो पुनः हमारा विलोम शब्द से संबंधित है। आपको बताना है कि ऐब का निम्नलिखित में से कौन सा सही विलोम शब्द है। तो ऐब का आपको बताना है, तो ऐब का सही विलोम शब्द आपको याद रखना है कि एल ऐब मतलब किसी चीज़ की प्रशंसा करना है, तो ऐब ऐब का प्रशंसा ना करना, तो इस प्रकार इसका सही विलोम शब्द खूबी होगा। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन खूबी होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो पुनः संधि विच्छेद से संबंधित है, आपको बताना है कि संसार का संधि विच्छेद क्या है। तो दोस्तों आपको याद रखना है सम प्लस सार इसका सही संधि विच्छेद होगा। इस प्रकार हमारा सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि उपसर्ग से संबंधित है, आपको पुनः बता दूं कि उपसर्ग किसी शब्द के आगे जुड़ते हैं, तो इस प्रकार आपको बताना है कि अभी उपसर्ग निम्नलिखित में से कौन सा एग्जाम्पल है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन अभी प्लस मुख इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो कि हमारा अलंकार से संबंधित है। हमारा अगला क्वेश्चन है जिसमें एक अलंकार आपको पहचानना है। आपको लिखा है कि नील परिधान बीच सुकुमार खुल रहा मृदुल अधखुला अंग खिला हो ज्यों बिजली का फूल और मेघ बन बीच गुलाबी रंग। तो आपको बताना है कि निम्नलिखित में से इसमें कौन सा अलंकार है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि यहाँ ज्यों त्यों जनु मनु जानो मानो आदि की वर्ड आते हैं, तो उसकी मैंने आपको ऑलरेडी पहचान बताई है कि उसका राइट आंसर उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। दोस्तों इसका राइट आंसर उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। दोस्तों मैं आपको इसकी परिभाषा को बता दूं कि जहां उपमेय को छुपाकर केवल उपमान द्वारा कही जाए तो वहां अतिशयोक्ति अलंकार होगा। तो इस प्रकार अगर आपसे पूछा जाए कि अतिशयोक्ति अलंकार, तो आपको अतिशयोक्ति अलंकार की डेफिनेशन याद रखना है कि जहां किसी वस्तु या तथ्य को अत्यधिक बढ़ा चढ़ाकर प्रस्तुत किया जाए वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। या फिर हम बोल सकते हैं कि जहाँ उपमेय को छुपाकर केवल उपमान द्वारा कहा जाए तो वहाँ अतिशयोक्ति अलंकार होता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने सुना होगा कि हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग और लंका सारी जल गई गए निशाचर भाग। यहाँ पर किसी वस्तु या तथ्य को अत्यधिक बढ़ा चढ़ाकर किया गया है प्रस्तुत, तो इस प्रकार ये हमारा एग्जाम्पल अतिशयोक्ति अलंकार का हुआ। हमारा सेकंड ऑप्शन है उपमा अलंकार। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि उपमा अलंकार इसी अलंकारों का शुरू रत्न या सिरमूर कहा जाता है। जब दो वस्तुओं की आपस में तुलना या समानता की जाती है तो वहाँ उपमा अलंकार होता है। उपमा अलंकार के चार अंक होते हैं। ये क्रमशः उपमेय, उपमान, साधारण धर्म तथा वाचक पद होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, राधा रति के समान सुंदर हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ दो वस्तुओं की आपस में तुलन, तुलना या समानता की जा रही है। इस प्रकार राधा रति के समान सुंदर हैं, यह एक प्रकार का उपमा अलंकार का एग्जाम्पल हुआ।
हमारा इसके बाद ऑप्शन है वक्रोक्ति अलंकार, जो कि थर्ड ऑप्शन है। तो आपको याद रखना है कि वक्रोक्ति अलंकार अन्य अभिप्राय से कहे हुए शब्द का कुछ अन्य अर्थ लगाना, अर्थात कहा कुछ जाए और सुनने वाला कुछ अन्य अर्थ ग्रहण करे तो वहाँ वक्रोक्ति अलंकार होता है। वक्रोक्ति अलंकार कितने प्रकार का होता है, यह व्यापम एग्जाम के क्वेश्चन में पूछा गया था कि आपको बताइए कि वक्रोक्ति अलंकार कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि वक्रोक्ति अलंकार दो प्रकार का होता है, ये क्रमशः श्लेष वक्रोक्ति तथा काकु वक्रोक्ति होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, को तुम हो घनश्याम हम, जो यह एक प्रकार की वक्रोक्ति अलंकार का एग्जाम्पल है, क्योंकि यहाँ यहाँ एक शब्द का कुछ अन्य अर्थ लगाया जा रहा है, एक कहने वाला कुछ अर्थ समझ रहा है तथा सुनने वाला कुछ अन्य अर्थ समझ रहा है। और मैंने उत्प्रेक्षा अलंकार, चूंकि इसका राइट आंसर है, अतः मैंने उत्प्रेक्षा अलंकार के बारे में ऑलरेडी बताया है कि जहाँ पर जहाँ पर आपको कीवर्ड बताए हैं कि ज्यों त्यों जनु मनु जानो मानो जनहु मनु आदि कीवर्ड आए तो आपको वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार लगाना है। तो इस प्रकार राइट आंसर, चूंकि इसके बीच में यहाँ ज्यों का आया है तो आप उत्प्रेक्षा अलंकार इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि पुनः रस से संबंधित है। मन पछते है अवसर बीते दुर्लभ देह पाई हरिपद भजु करम बचन अरु हीति सहस बाहु दस बदन आदि नृप बची न काल बलीते। आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा रस है। तो दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, मन पछते है अवसर बीते, अर्थात यहाँ पर भक्ति, नीति, ज्ञान, वैराग्य, धर्म, धर्म, दर्शन, तत्वज्ञान अथवा सांसारिक नश्वरता संबंधी प्रसंगों का वर्णन है। तो इस प्रकार आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर इसमें शांत रस होगा। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि शांत रस का स्थायी भाव सम या निर्वेद है। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको दिए भी थे अभी कि मालियावत देखकर, या फिर माला फेरत जुगल गया, या फिर माटी कही कुमारती, तो इस ये सब शांत रस के एग्जाम्पल हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि अंतिम क्वेश्चन है और हमारा बीसवां क्वेश्चन है, हरिपद कोमल कमल से जो सबको सुख देत, निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा अलंकार है। तो आपको इसमें अलंकार पहचानना है। तो दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जहां पर इसका राइट आंसर उपमा अलंकार है, चूंकि इसका राइट आंसर उपमा अलंकार है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जहां पर दो वस्तुओं की आपस में तुलना या समानता की जाए तो वहां उपमा अलंकार होता है। फॉर एग्जाम्पल राधा रति के समान सुंदर है, चूंकि यहाँ पर हरिपद कोमल कमल से जो सबको सुख दीत, तो आपने देखा ही होगा कि यहाँ पर दो वस्तुओं की आपस में तुलना या समानता की जा रही है, तो इस प्रकार इसका राइट आंसर उपमा अलंकार होगा। उपमा अलंकार के चार भेद होते हैं, जो चार अंग होते हैं, जो क्रमशः उपमेय, उपमान, साधारण धर्म अथवा वाचक पद होते हैं।
और इसके पहले मैंने अतिशयोक्ति, वक्रोक्ति तथा उत्प्रेक्षा अलंकार को ऑलरेडी बता दिया है, तो आपको याद रखना है कि हरिपद कोमल कमल से जो सबको सुधे, इसका राइट आंसर उपमा अलंकार है। बढ़ते हैं हम अब अपनी जनरल नॉलेज के क्वेश्चन की ओर और, आज का हमारा पहला क्वेश्चन जनरल नॉलेज से संबंधित, जो कि करंट का क्वेश्चन था, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय अर्थात एचआरडी। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका अभी नाम हाल ही में बदल दिया गया है। मानव संसाधन विकास मंत्री को अभी रमेश पोखरियाल निशंक है और साथ ही साथ में केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम शिक्षा मंत्रालय रख दिया गया है। क्वेश्चन हमारा है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने घोषणा की है कि भारत की दो सबसे लोकप्रिय प्रतियोगी परीक्षाओं संयुक्त प्रवेश परीक्षा अर्थात जे डबल ई तथा राष्ट्रीय योग्यता प्रवेश परीक्षा नीट अर्थात national eligibility and entrance test NEET निम्नलिखित द्वारा आयोजित की जाएंगी। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी अर्थात एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है, तुमकुर जिले में सूखा प्रभावित पावागढ़ क्षेत्र में 2000 मेगावाट एमडब्ल्यू की कुल क्षमता वाली प्रथम चरण शक्ति स्थल सौर पार्क का उद्घाटन हुआ, जो किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों आपको याद रखना है यह कर्नाटक राज्य में स्थित था। दोस्तों आपको आवश्यक जानकारी के लिए बता दें कि कर्नाटक बेंगलुरु, कर्नाटक की कैपिटल बेंगलुरु है। यहाँ के सीएम का नाम बी एस येदियुरप्पा है तथा यहाँ के गवर्नर का नाम बनवारी लाल पुरोहित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि थर्ड क्वेश्चन है, आपको बताना है मध्य प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री का आपको नाम बताना है। Who among the following was the third chief minister of Madhya Pradesh? Madhya Pradesh दोस्तों आपको मध्य प्रदेश के तीसरे होम मिनिस्टर का नाम बताना है। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री पंडित रविशंकर शुक्ल थे, उसके बाद भग, भगवत राव मंडलोई बने थे और इसके बाद कैलाशनाथ काटजू, फिर पुनः कैलाशनाथ काटजू बने थे। इस प्रकार इसका राइट आंसर श्री कैलाशनाथ काटजू है। दोस्तों मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से संबंधित हर एक एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है। इस प्रकार आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर कैलाशनाथ काटजू है। साथ ही साथ आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री का नाम पंडित रविशंकर शुक्ल है। दोस्तों मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री से संबंधित मैंने एक वीडियो अलग से ऑलरेडी बना रखा है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को जरूर देखिए देखिएगा, क्योंकि मध्य प्रदेश के पीएससी से लेकर व्यापम का छोटे से बड़े ले, लेवल तक कोई भी एग्जाम हो, हर एक एग्जाम में मुख्यमंत्री से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा गया है। साथ ही साथ मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल टेस्ट के हर एक पेपर में एक मुख्यमंत्री से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। आप अतः आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, साथ ही साथ वीडियो मुख्यमंत्री के नाम को याद भी कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा चौथा क्वेश्चन है, घूमर किस राज्य का पारंपरिक सामाजिक लोक नृत्य है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि घूमर राजस्थान का सामाजिक नृत्य है। चूँकि इसका राइट आंसर राजस्थान है, अतः मैं आपको बता दूं कि राजस्थान राजस्थान की कैपिटल जयपुर है। यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम अशोक गहलोत है तथा यहाँ की वर्तमान में गवर्नर का नाम कल्याण सिंह है। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा जागो ग्राहक जागो अभियान चलाया गया? तो आपको बताना है कि जागो ग्राहक जागो अभियान किसके द्वारा चलाया गया था। यह क्वेश्चन करंट अफेयर से संबंधित था। तो आपको याद रखना है कि फॉरवर्ड मार्केट कमीशन अर्थात वायदा बाजार आयोग इसका राइट आंसर है, जिनके द्वारा जागो ग्राहक जागो अभियान चलाया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन, प्रथम भारतीय सामान्य चुनाव किस वर्ष में आयोजित हुई थी? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि प्रथम सामान्य चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन उन्नीस सौ बावन में हुई थे और साथ ही साथ यहाँ इन, इन चुनाव के थ्रू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू हुए थे, जो कि सर्वाधिक कालावधि तक रहने वाले सीएम थे, पीएम थे। इनका कार्यकाल लगभग सत्रह वर्ष था। दोस्तों आपको याद रखना है कि भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और साथ ही साथ इस क्वेश्चन का राइट आंसर उन्नीस सौ इक्यावन बावन है, जिसमें प्रथम भारतीय सामान्य चुनाव को आयोजित किया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की सिरोंज शहर भूकंपीय क्षेत्र में वर्गीकृत किया गया है, जो किसके अंतर्गत आता है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि सिरोंज शहर मध्य प्रदेश की जोन क्षेत्र के अंतर्गत आता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि जैन साधु तरुण सागर जी महाराज का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जैन साधु तरुण सागर जी का जन्म मध्य प्रदेश के दमोह में हुआ था। इस प्रकार इसका राइट आंसर दमोह होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन, भारत में निजीकरण किया गया पहला रेलवे स्टेशन कहाँ स्थित है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि हबीबगंज रेलवे स्टेशन भारत का निजीकरण किया गया पहला रेलवे स्टेशन है, जो कि भोपाल में अंतर्गत आता है और इस रेलवे स्टेशन का नाम हबीबगंज रेलवे स्टेशन है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में जापानी औद्योगिक टाउनशिप खालिस्तान में स्थापित किया जाएगा। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर पीथमपुर है। तो पीथमपुर में ही मध्य प्रदेश में जापानी औद्योगिक टाउनशिप में स्थापित की जाएगी। तो इसका राइट आंसर पीथमपुर है। दोस्तों आपको याद रखना है कि पीथमपुर को भारत का हेडराइट कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है, कितनी राष्ट्रीय वार्षिक योजनाएं अब तक प्रस्तावित की जा चुकी हैं? How many national annual plan has have been introduce so far. आपको याद रखना है कि अभी तक छह राष्ट्रीय वार्षिक योजनाएं प्रस्तावित की जा चुकी हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस जिले में नौरादेही अभ्यारण्य स्थित है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि यह मध्य प्रदेश के सागर जिले में स्थित है।
साथ ही साथ आपको याद रखना है कि नौरादेही अभ्यारण्य मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। अर्थात अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए सबसे बड़ा अभ्यारण्य मध्य प्रदेश का कौन सा है, तो आपको याद रखना है कि नौरादेही सेंचुरी सबसे बड़ा अभ्यारण्य है जो कि मध्य प्रदेश के सागर में स्थित है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन जो कि करंट अफेयर से संबंधित था, जनवरी 2018 में फ्रेंड्स ऑफ एमपी समिट, आपको बताना है कि फ्रेंड्स ऑफ एमपी समिट कहाँ आयोजित की गई थी। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि जनवरी 2018 में friends of MP summit Madhya Pradesh के इंदौर में आयोजित की गई थी। इस प्रकार इसका राइट आंसर इंदौर होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन है, रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा संरक्षित रेशम और सूती धागों के साथ बुने हुए कपड़े का नाम बताइए। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि महेश्वर की साड़ी भी फेमस है और यह रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा संरक्षित रेशम और सूती धागे के साथ बुने हुए कपड़े के द्वारा बनाई गई थी। तो इसका इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और हमारा अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में 2018 में वार्षिक शासकीय स्वच्छता सर्वेक्षण में दूसरे स्थान पर रखे जाने वाले शहर का नाम क्या है? तो दोस्तों आपको याद रखना है कि इसका राइट आंसर भोपाल है। दोस्तों आपको याद रखना है कि इसमें फर्स्ट स्थान पर उज्जैन था तथा सेकंड स्थान फर्स्ट स्थान पर इंदौर था। सॉरी मैं आपको पुनः बता दूं कि इस फर्स्ट स्थान पर इंदौर था तथा सेकंड स्थान पर भोपाल था। इसका राइट आंसर भोपाल है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर जो कि हमारा शास्त्रीय संगीत अर्थात क्लासिकल इंस्ट्रूमेंट से संबंधित है, क्लासिकल म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट से संबंधित है। आपको बताना है कि पंडित शिव कुमार शर्मा किस शास्त्रीय संगीत वाद्य यंत्र के उस्ताद हैं। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि यह एक प्रकार के सरोद वादक नहीं है, यह एक प्रकार के संतूर वादक हैं। तो आपको याद रखना है कि पंडित रवि कुमार शर्मा किस शास्त्रीय संगीत वाद्य यंत्र के उस्ताद हैं। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि यह एक प्रकार के संतूर वादक हैं। दोस्तों आपको याद रखना है कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पंडित शिव कुमार शर्मा कहाँ के हैं तो यह मध्य प्रदेश की ग्वालियर से संबंधित हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है? तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि एशियन पैराडाइज फ्लाईकेचर अर्थात दूध या सुल्ताना बुलबुल इसका राइट आंसर है। तो यह मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है जिसे हम इंग्लिश में एशियाई पैराडाइज फ्लाई कचर बोलते हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, हमारा अगला क्वेश्चन जो कि अठारहवां क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी कौन सी कछुआ की एकमात्र प्रजाति पाई गई थी? तो दोस्तों आपको याद रखना है जो केलोन एलिंगेस की एकमात्र प्रकार की कछुए की प्रजाति मध्य प्रदेश में पाई गई थी। इस प्रकार इसका राइट आंसर हमारा फर्स्ट ऑप्शन होगा। बढ़ते हैं उन्नीसवें क्वेश्चन की ओर और, हमारा उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सरकारी संस्थान ने भारत में कृषि अवशिष्ट के प्रतिशत का अनुमान लगाया था? तो दोस्तों आपको बताना है कि भारत में कृषि के अवशिष्ट के प्रतिशत का मान अनुमान किसने लगाया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है Central Institutes of Post Harvesting Engineering and Technology अर्थात केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी एवं प्रौद्योगिकी संस्थान है, जिसे हम सफेट बोलते हैं। तो इसका राइट आंसर हमारा सेकंड ऑप्शन होगा। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है। आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदियों के तट क्षय से बनी होती है जिसमें पोटास अधिक लेकिन फास्फोरस कम होता है। तो दोस्तों आपको यहाँ से आप समझ सकते हैं कि जिसमें पोटास की मात्रा अधिक हो लेकिन फास्फोरस की मात्रा कम हो, तो ऐसे मिट्टी को हम एलुवियल सॉइल अर्थात जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। इस प्रकार आपका इसका राइट आंसर जलोढ़ मिट्टी होता है। यह सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी होती है, साथ ही साथ यह नदियों के तट क्षय से बनी होती है। दोस्तों इस नदी से संबंधित आपको बता दूं कि मध्य प्रदेश में चंबल नदी द्वारा सबसे ज़्यादा मृदा अपरदन होता है, जो कि मध्य उच्च प्रदेश अर्थात मध्य प्रदेश की उत्तरी भाग में देखने को मिलता है। इस प्रकार इसका राइट आंसर जलोढ़ मिट्टी होगा। दोस्तों इस प्रकार हमारे कुल यहाँ पर जनरल हिंदी तथा जनरल नॉलेज की 40 क्वेश्चनों पर डिस्कशन यहीं पर समाप्त होता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद। Thank you for watching my watching my video.